2007 राजस्थान यूनिवर्सिटी टॉप की है। मैं चाहती तो मैं भी एक अच्छी नौकरी कर सकती थी, रुपया पैसा सब कुछ कमा सकते थे, लेकिन मेरे जो जीवन का टारगेट है वो आमजन की सेवा। हरिद्वार में सवा पाँच महीने तक लगातार दोनों समय गंगा जी की आरती करना, वहाँ पर जो भी धार्मिक क्रियाकलाप हैं वो करना, ज़रूरतमंद निसहाय को वहाँ भोजन भंडारा देना, और जो लंपी बीमारी आई उसमें भी जैसे गायों की हमने वहाँ खूब अच्छी संख्या में गायों की सेवा की। एक अच्छा संस्कारवान जीवन जिए, पढ़ाई लिखाई खूब करें, परंतु अपनी संस्कृति और संस्कार ना छोड़े।
लगभग 20 साल से मैं जो भी बूढ़ी बीमार बेसहारा गाय है उनकी सेवा कर रहा हूँ। और अब राणासर धाम गुरु आश्रम झुंझुनू में गौशाला कर रखी है, उसमें कहीं से भी कोई भी गाय लेके आए बूढ़ी बीमार, वो बिना सरकारी सहायता मैं सिर्फ और सिर्फ मेरे बेस पर वो गौशाला चला रहा हूँ। मेरे गुरु की आस्था जो है, विश्वास है, वो ये है कि डोरा डांडा तंत्र मंत्र करने से ये बीमारियाँ बढ़ती हैं, न कि घटती हैं।
अंधविश्वास बढ़ता है।
अंधविश्वास में से लोगों को दूर कर रहा हूँ। मैं आप सभी भाइयों से विशेष अनुरोध करूँगा कि अपने बच्चों का मोबाइल थोड़ा सा चेक करते रहें।
नमस्कार, मैं असगर अली। आधुनिक जीवन में हर लोग अपने जीवन की आपाधापी में जहां अपने में व्यस्त हैं, जहां खुद के लिए समय नहीं है, वहीं इनकी जो टीम है वो लगातार गौ सेवा में और सामाजिक कार्यों में अपना पूरा समय देते हैं। और यहाँ पे गौ भक्त सुनील जी है, सुनीता जी है, ये लगातार कई वर्षों से गायों की सेवा में लगे हुए हैं, मानव सेवा में लगे हुए हैं। और पिछले दिनों जो पूरे भारत में जो लंपी का भयंकर प्रकोप हुआ था, उसमें उन्होंने हज़ारों सैकड़ों गायों की सेवा की थी। और आज हम इनसे बहुत सारे विषयों पर चर्चा करेंगे। शिव गौशाला है राणासर झुंझुनू जिले में है और इनके मुख्य संरक्षक हैं सुनील जी गुरुदेव और यहाँ पे गौ भक्त हैं सुनीता जी। और इनकी विशेष तौर से चर्चा इसलिए भी है कि पिछले दिनों हरिद्वार में इन्होंने लगातार बहुत सारे लोगों के साथ इन्होंने लगातार पाँच महीने एक ही स्थान पर गंगा मैया की सेवा की, होम हवन किया पूरे देश में सुख शांति के लिए। तो सबसे पहले तो सुनीता जी और सुनील जी, आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद। जय गौ माता, जय गोपाल, जय गुरु महाराज।
सुनीता जी, आप शिक्षित हैं और भारत के अलग अलग स्थानों में जाते हैं, समाज सेवा करते हैं, लोगों को जीवन जीने के तरीके बताते हैं। तो सबसे पहले तो आप हमें बताएं कि आपकी शिक्षा को लेके, क्योंकि बहुत ज़्यादा पढ़ी लिखी है और फिर शिक्षा के बाद अक्सर लोगों का ये टारगेट होता है, उनका लक्ष्य होता है कि कोई बड़ी नौकरी करना या बिजनेस करना, लेकिन आप यहाँ पे समाज सेवा में आगे आए हैं, तो क्या कहेंगे इसको लेके पूरा बताएं कि इतनी शिक्षा के बाद आप इस लाइन में गौ सेवा का फैसला कैसे किया आपने?
देखिए, जय गौ माता, जय गोपाल, जय गुरु महाराज। सबसे पहले तो मैं मेरी शिक्षा के बारे में बताऊँ। जैसे मैंने double M A B Ed NET R TET दो हज़ार सात राजस्थान यूनिवर्सिटी टॉप की है। मैं चाहती तो मैं भी एक अच्छी नौकरी कर सकती थी, रुपया पैसा सब कुछ कमा सकते थे, लेकिन मेरे जो जीवन का टारगेट है वो आमजन की सेवा प्लस जो जैसे मैं नौकरी नहीं करके इस चीज़ को तवज्जो इसलिए दिया कि जो वर्तमान समय में गायों की दुर्दशा हो रही है, जीव मात्र की जो मूक बधिर प्राणी हैं उनकी एक तरह से दुर्दशा हो रही है, और गुरु कृपा से मुझे वो सब सद्बुद्धि मिली और मैंने मेरे जीवन को नौकरी ना करके समाज सेवा, जन सेवा, आम जन की सुख शांति के कार्यों में, गौ माता की सेवा में, या यूँ कहें कि जीव मात्र की सेवा में पूरे जीवन को गुरु शरण में समर्पित कर दिया है।
और जब आपने संन्यास जीवन में जाने का फैसला किया तो जाहिर सी बात है घर वालों का भी विरोध आपको सहन करना होगा, तो आपने घर वालों को कैसे समझाया, कैसे उनको विश्वास में लिया, तैयार किया?
देखिए, इस तरह से एक लड़की इस मार्ग में आती है तो अपना समाज भी विरोध करता है, घर परिवार भी विरोध करता है, परंतु उस चीज़ में एक अलग चीज़ होती है। यदि अपन सत्यता पर हैं और सच की राह पर चल रहे हैं और फिर गुरु कृपा और ऊपर वाले का आशीर्वाद इतना रहा कि शुरू में विरोध हुआ, परंतु जैसे मेरे कार्यों को देखा सबने कि भाई समाज सेवा के कार्य, आम जन की सुख शांति के लिए होम हवन करना, जरूरतमंद निस्सहाय की सेवा करना, गौ माताओं की सेवा करना, तो इस तरह से जब आगे से आगे कड़ी से कड़ी जुड़ती गई तो घर परिवार भी साथ है, पूरा समाज भी साथ है और गुरु का आशीर्वाद है तो सब साथ है।
और आपने लगातार हरिद्वार में पाँच महीने लगातार तपस्या की थी और होम हवन किया था, तो उसको लेके बताएँ कि लगातार पाँच महीने किस तरह से कैसे फैसला लिया और इसको आपने किस तरह से किया?
सबसे पहले तो देखिए गुरु आशीर्वाद प्लस साथ में जो हम गौ माताओं की सेवा करते हैं तो गौ माता की कृपा। इसी से पाँच महीने हमने हरिद्वार में गुरु शरण, मेरे परम पूजनीय सुनील जी गुरुदेव हैं, इनकी शरण में हरिद्वार में सवा पाँच महीने तक लगातार दोनों समय गंगा जी की आरती करना, वहाँ पर जो भी धार्मिक क्रियाकलाप हैं वो करना, ज़रूरतमंद निसहाय को वहाँ भोजन भंडारा देना, और जो लंपी बीमारी आई उसमें भी जैसे गायों की हमने वहाँ खूब अच्छी संख्या में गायों की सेवा की, देसी इलाज किया, हल्दी से फिटकरी से इनसे हमने काफ़ी गौ माताओं का जीवन बचाया। साथ में सौभाग्य मिला कि लगातार कंटिन्यूटी कि मैंने एक लाख आठ हजार नारियलों की मंत्रोच्चार के साथ आहुतियाँ लगाकर हवन में हर की पौड़ी पर वहाँ के पंडितों के सानिध्य में रामायण जी के पाठ किए और इन्हीं क्रियाकलापों को धार्मिक जो भी मेरे हैं उनको देखते हुए गंगा सभा ने मुझे देश की प्रथम गौ भक्त कन्या का वहाँ प्रमाण पत्र दिया, जो मेरी धार्मिक सेवाएँ हैं, आमजन की सुख शांति के लिए हैं, उसके तहत ही।
और अभी भारत में अलग अलग स्थानों से महिलाएं पुरुष आपके अनुयायी है, बहुत सारे आपका अनुसरण करते हैं, जुड़े होंगे।
हाँ, बिल्कुल हर तरह से जुड़े हुए हैं। हमारे झुंझुनू में तो सभी हैं ही, आस पड़ोस के गाँवों में हैं और बाहर से भी काफ़ी लोग जुड़ रहे हैं, क्योंकि अपन एक अच्छा कार्य कर रहे हैं और लोगों को एक अच्छा संदेश दे रहे हैं। वर्तमान में अशांति का माहौल है, कहीं हिंदू धर्म का है, कहीं कुछ का है, तो धर्म तो एक है, मनुष्य तो एक ही जीवन है, प्राणी है, तो सभी सुख शांति से रहें, इसके लिए हम हर जगह मैसेज देते हैं। विशेषकर जो गायों की सेवा है उसके लिए जैसे हरिद्वार का मैंने करके फिर एक गो तीर्थ के लिए सत्रह गाँवों की जो पैदल यात्रा है वो की, हर घर द्वार जाकर गौ माता का संदेश दिया कि हर घर को, प्रत्येक व्यक्ति को गौ माता के लिए पहली रोटी गो ग्रास होना चाहिए, इसी के लिए।
जयपुर यूनिवर्सिटी की जो टॉपर रही और वो आज संन्यास जीवन जी रहे हैं, तो क्या लगता है आपके जो सहपाठी जो मित्र थे, जो साथ में पढ़े थे, वो जब कभी मिलते हैं तो उनको आश्चर्य नहीं होता है या वो किस तरह की बातें करते हैं कि हमारे साथ पढ़ी लिखी बहुत सारी तो कई बड़ी बड़ी पदों पे नौकरियां कर रही होगी और आप संन्यास जीवन जी रहे हैं, तो किस तरह की बातें होती है जब कभी कभार मिलना होता है?
कभी कभार मिलना होता है तो वो कहते हैं कि आम साधारण जीवन तो वो जी रहे हैं, परंतु मेरा सौभाग्य था कि मैंने एक अलग स्टेज, एक अलग मुकाम गुरु कृपा से धारण किया, तो वो सभी सहयोगी होते हैं, आश्चर्य करते हैं कि हमारे साथ पढ़े लिखे होकर इस तरह से जीवन को इस रूप में दिया। अपने लिए तो सभी जीते हैं, औरों के लिए जीकर देखे उसमें आनंद मिलता है, अपनी आत्मा को संतुष्टि मिलती है। जैसे आश्रम पर है, रोते हुए आते हैं, हंसते हुए लोग जाते हैं। हमारी जो गौशाला है उसमें गायों के प्रत्येक के नाम हैं, हर गौ माता नाम से बुला कर बुलाते हैं तो आती है। तो सभी का यूँ एक अच्छा सहयोग मिल रहा है, सहपाठियों का, सभी का, माता पिता का, गुरु का, सभी के सहयोग से, आमजन के सहयोग से आगे बढ़ रहे हैं।
और आजकल के लड़के लड़कियों को, युवाओं को क्या संदेश देंगे जो हम देख सकते हैं कि पढ़ाई के साथ साथ वो अपने मूल लक्ष्य से भटक रहे हैं, क्या कहेंगे?
वर्तमान में जो समय है वो जो वेस्टर्न कल्चर है उस पर ज़्यादा आधारित हो रहा है। तो मैसेज मुख्य यही होगा कि जो हमारे सनातन धर्म है, हिंदू धर्म है, उसकी परंपरा संस्कृति है, अपने बड़े बुजुर्गों का आदर सम्मान है, थोड़ा सेवा भाव में भी अपने जीवन को ले जाएं, एक अच्छा संस्कारवान जीवन जिएं, पढ़ाई लिखाई खूब करें, परंतु अपनी संस्कृति और संस्कार ना छोड़ें।
शिव गौशाला राणासर झुंझुनू के प्रमुख संरक्षक है सुनील जी गुरुदेव। आज सुनील जी से बहुत सारे विषयों पर चर्चा करेंगे। सुनील जी, सबसे पहले आप जो ये काम कर रहे हैं उसके लिए आपका बहुत बहुत साधुवाद। ये आपने किस तरह से शुरुआत की? अब लगातार ये कई वर्षों से आप करते आ रहे हैं, तो पहले सबसे पहले आपने किस तरह से विचार किया कि गायों के लिए गौशाला की स्थापना की जाए, गौशाला खोली जाए?
सब ये नमस्कार। सर्वप्रथम मेरे विचार गायों का तो इसलिए आया था कि मैं बीकानेर में ही रहता था और बीकानेर में बहुत अच्छा धंधा करता था। बीकानेर से ही मेरी गौ सेवा शुरुआत हुई। बीकानेर में मैंने सर्वप्रथम जब ये शुरुआत की तब एलआईसी के पास में कोई एक गाय पड़ी थी, उसके बहुत सारे कीड़े लगे हुए थे। मैंने उस गाय को देखा तो विचार आया कि ये गाय ऐसे पड़ी, उसको नज़दीक से देखा तो गाय को आधी खा रखी थी कुत्तों ने, आगे से वो जीवित थी। तो मैंने तड़प रही थी बुरी हाल और लगभग वो ऐसे थे कि भाई अब मेरा कब श्वास निकले कब नहीं। तो मैंने उसी समय वहाँ पर वो कीड़े निकालने चालू कर दिए और लोगों को कहा कि ये मेरे घर पर छोड़ दो। लोगों ने कहा कि घर पर ले जाके क्या करोगे, तो मैंने कहा कि जितनी भी सेवा घर नहीं ले जा सका, परंतु वहाँ ही कीकरों के अंदर, और मैंने वो वहाँ पर सेवा चालू कर दी। उस दिन रात को मैं वहीं सोया। उस दिन अचानक दिमाग में आया, उस समय थोड़ी सी बिजनेस करते थे तो अखबार में भी रोजाना थोड़ा चर्चित थे, आ जाती थी कोई न कोई न्यूज़ हमारी। तो उस दिन हमने घोषणा कर दी कि बीकानेर में कहीं भी कोई भी बीमार गाय है वो मेरे आश्रम पर छोड़ दो। मैंने आश्रम बना रखा था, उस आश्रम पर छोड़ दो। लोगों ने गाड़ों में डाल के कोई पिकअप में ला के गाय छोड़नी चालू कर दी। वहाँ पर मैंने गायों की सेवा के नाम से शिव गौशाला नाम से एक गौशाला बना दी। उसमें सिर्फ और सिर्फ बूढ़ी बीमार गाय थी, उनको रखना चालू किया। और उसी समय से लेके आज तक लगभग 20 साल से मैं जो भी बूढ़ी बीमार बेसहारा गाय है उनकी सेवा कर रहा हूँ। और अब राणासर धाम गुरु आश्रम झुंझुनू में गौशाला कर रखी है, उसमें कहीं से भी कोई भी गाय लेके आए बूढ़ी बीमार, वो बिना सरकारी सहायता में सिर्फ और सिर्फ मेरे बेस पर वो गौशाला चला रहा हूँ।
और इसमें अ, अगर बीमार लाचार अ, गायें हैं तो वो आपसे कैसे संपर्क करें और कैसे वहाँ तक पहुँचाए? क्या वहाँ से कोई गाड़ी आएगी या अपने स्तर पे या किस तरह की सुविधा होगी? और इसमें अ, जो जिस गाय के मालिक होंगे वो वो भी अ, वहाँ पे गा- गायों को रख सकते हैं या जो लावारिस गायों के लिए व्यवस्था है?
गाड़ी की व्यवस्था नहीं है हमारे, हम गाड़ी नहीं भेजते। कोई भी हमारे पास लाके छोड़ दे, उसको नए मालिक को रहने की ज़रूरत, न कोई और। जो भी बूढ़ी बीमार गाय है उसकी हम सेवा करते हैं और हमारे वहाँ ही वो मोक्ष पाती है। ऐसे नहीं कि हमने ठीक हुई वापस छोड़ दी, वो वहाँ ही फिर निवास करती है।
और कहते हैं वहाँ पे जो मुख्य धाम है वहाँ पे चमत्कार जैसा भी कुछ होता है, तो क्या कहेंगे वहाँ पे किस तरह के लोग आते हैं, किस तरह की उम्मीद लेके आते हैं?
पिछले सत्रह साल से 2007 में मैंने आश्रम बनाया था, उस समय से लेकर आज तक हमारे आश्रम की ये परंपरा रही है कि रोता हुआ आदमी आया है, हंसता गया है। हमारे सत्रह साल से लगातार हवन चलता है। आप किसी भी समय जाओगे हवन चलता मिलेगा आपको। उसमें आओ, नारियल लगाओ, गुरु महाराज की कृपा से वो कार्य अवश्य होता है। मैं डोरे डांडे तंत्र मंत्र के खिलाफ हूँ। मेरे गुरु की आस्था जो है, विश्वास है, वो ये है कि डोरा डांडा तंत्र मंत्र करने से ये बीमारियाँ बढ़ती हैं, न कि घटती हैं। अंधविश्वास में से लोगों को दूर कर रहा हूँ और इस कड़ी में मेरे से जो भी शिक्षित आदमी है वो सबसे ज़्यादा जुड़े हुए हैं।
आजकल देखते हैं कि पाखंडवाद का बोलबाला कुछ ज़्यादा है, उस चक्कर में अगर कुछ अच्छे लोग होते हैं वो भी बदनाम होते हैं। तो जो लोग पाखंडवाद को बढ़ावा देते हैं या इस तरह के करते हैं तो उनको क्या कहेंगे, क्या संदेश देंगे?
सच्चाई पर कोई काम कर ही नहीं रहा और जो सच्चाई पर कर रहा है उसकी स्थिति बहुत ही दयनीय है। सिर्फ और सिर्फ पाखंड कर रहे हैं, लोगों को भ्रमित कर रहे हैं और हम इस कड़ी में एक हटके काम कर रहे हैं। मेरे आश्रम के सात गेट हैं, सातों गेट खुले हैं। मेरे आश्रम पर पंद्रह बीस तीस जो भी मकान है, कहीं पर भी लॉक सिस्टम नहीं है।
कोई भी आ जा सकता है।
कोई भी आओ जाओ, किसी भी कमरे में आओ, कहीं भी जो भी आएगा उसको ये पूछने की ज़रूरत नहीं कि गुरुजी कहाँ है। सामने गुरुजी मिलेंगे या कोई काम करते गायों के बीच में मिलेंगे, न कि ये कि मैं कोई कुटिया में बैठा हूँ कि हमारी कुटिया अलग है और है। आओ हवन में नारियल लगाओ और अपनी सुख शांति समृद्धि के लिए प्रार्थना करो। हमारा यही ध्येय है।
तो आपसे वहाँ पे आए, धाम पे आए, नारियल लगाएँ, तो उसका कोई निश्चित दिन होता है या कब कब आए? क्योंकि बहुत से ये वीडियो बहुत से दूर के लोग देखेंगे तो वो भी अगर आना चाहें तो क्या टाइम होगा, कोई तिथि वार या कब आ सकते हैं?
हाँ, रविवार और बृहस्पतिवार हमारा दिन है। वैसे आप किसी भी दिन आओ, परंतु रविवार और बृहस्पतिवार को विशेष हवन होता है। उसमें सभी को भंडारा भी होता है और भी, तो रविवार और बृहस्पतिवार हमारे विशेष दिन है।
जो राजनेताओं के चक्कर में लोग धर्म के नाम पे आपस में लोगों को लड़ाते हैं, बरगलाते हैं, तो ऐसे लोगों को क्या संदेश देंगे कि जो धर्म है वो हमें एक साथ रहने की शिक्षा देता है, ना कि लड़ने की।
जो हिंदू और मुसलमान सिख ईसाई कर रहे हैं ना, वो सिर्फ और सिर्फ राजनीति से प्रेरित कर रहे हैं। न हिंदू हिंदू हैं, न मुसलमान मुसलमान है, सब एक दूसरे के ऊपर ये जो मोबाइल आ गया ना, इसमें सिर्फ और सिर्फ दूरियाँ फैलाने के लिए ये चीज़ कर रहे हैं।
बाकी न कोई मुसलमान से दूर है, न कोई हिंदू से दूर है। कहना और कथनी और करनी में अंतर कर रखा है। सब कहते हैं कि हिंदू हिंदू एक हो जाओ, दो भाई हैं वो एक साथ नहीं रह सकते, तो हिंदू हिंदू कहाँ एक होंगे? ये सिर्फ और सिर्फ लोगों में डिस्प्यूट करने के लिए ये चीज़ें फैलाई जाती है।
वोट की राजनीति।
वोट की राजनीति है सिर्फ और सिर्फ, इसमें कहीं भी कोई ये नहीं है। मैं आपको बताऊं कि मैं एक हिंदू हूं, परंतु सच और सच्चाई मेरा सबसे क्लोज जो दोस्त है वो मुसलमान है। एक नहीं, बीकानेर रहता था मेरे याकूब या मतलब फारूक, अनेक ऐसे दोस्त हैं वो आज भी एक नंबर की दोस्ती निभा रहे हैं। परंतु पिछले दिनों एक छोटी सी बात आई, बड़ा दुख हुआ, ये कहनी नहीं चाहिए कि वो बीकानेर से याकूब है, उसके बच्चे की शादी थी। भाई जी आप आओगा तो शुरू, परंतु त्याज आओगा के? मैं कहा क्यों? बोले लो थे ई लाइन में हो और थान लोग खंगा कि मुसलमान का जा रहे हो, मैं पहले आऊँगा। ये चीज़ सिर्फ और सिर्फ फैलाने के लिए, बाकी न कोई अंतर है। परंतु अब जो ये चीज़ फैलाई गई मीडिया पर वो गलत है और मैं इसका ज़बरदस्त विरोध करता हूँ। ये चीज़ें नहीं फैलाएं तो ज़्यादा सही है। ये एक मोबाइल आ गया, पाँच साल का बच्चा है, वो भी रात को डेढ़ बजे तक पढ़ता है। उसके घर वाले क्या कहते हैं, बच्चा पढ़ रहा है। अरे पढ़ नहीं रहा, वो पढ़ता तब तो पहले भी पढ़ता था, नौ बजे वो सो जाता था, अब डेढ़ बजे तक पढ़ता है तो कम से कम उसका मोबाइल तो चेक करो आप, क्या पढ़ रहा है। परंतु कर क्या रहा है, कोई पिक्चर देख रहा है या कोई कुछ भी करता है, पढ़ने के लिए कुछ भी नहीं है। मैं आप सभी भाइयों से विशेष अनुरोध करूंगा कि अपने बच्चों का मोबाइल थोड़ा सा चेक करते रहें, नहीं तो ये एक दिन बड़ा कैंसर बन जाएगा। बहुत ही गलत चीज़ें हैं। और मैं ये नहीं कहता कि मोबाइल कोई ख़राब है, बहुत अच्छा भी है, अच्छे के लिए इस्तेमाल करें, परंतु आज के दिन अच्छे के लिए इस्तेमाल नहीं कर ले।
अच्छे के लिए इस्तेमाल।
इसलिए मैं सभी बच्चों को कहूँगा कि इसका उपयोग करें, वो सही के लिए करें।
और आपकी गौशाला में अगर कोई विशेष सहयोग करना चाहे या कुछ हेल्प करना चाहे तो किस तरह से करें, कैसे वो संपर्क कर सकते हैं?
मेरी गौशाला में आपको बताया कि सातों गेट खुले हैं और हम तो सिर्फ आम जन से ये कह रहे हैं, हमारी यात्रा भी रही है, एक रुपया एक रोटी का सहयोग करो। और जो सहयोग की बात है तो हम हटके ये गौशाला चला रहे हैं। हम लोगों को कहते हैं कि जो भी आपके बचा हुआ सामान है वो हमारी गौशाला में दो, हम गायों को निवाला देंगे। जैसे विवाह शादी में सामान बचता है तो हम वो सामान लेके आते हैं, उसी दिन जैसे सब्जी है या कोई पूड़ी पाड़ी बच गई, कोई आटा बच गया, ऐसी चीज़ लेके आते हैं, उसका सही सदुपयोग करके गायों को डालते हैं। हमसे यदि कोई गौशाला से संबंधित मिलना चाहे या सहयोग करना चाहे तो राणासर धाम गुरु आश्रम पर आए या हमारे जो नंबर है nine eight two nine one seven six double seven two, इन पर सहयोग कर सकते हैं। बाकी यदि एक बार आ करके हमारी गौशाला देखें, आश्रम देखें तो और ज़्यादा अच्छा रहेगा।
और आप राजनीति में भी लंबे समय से रहे हैं, आपके अच्छे राजनीतिक मित्र भी हैं, तो क्या आने वाले समय में हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि आप राजनीति में आने का विचार कर सकते हैं या राजनीति में आएंगे?
सब मैं राजनीति में जब कॉलेज टाइम में था ना, उस समय से हूँ, परंतु मैं राजनीति में एकदम असफल आदमी हूँ, क्योंकि राजनीति में पगचंपी करनी पड़ती है, पगचंपी हम कर नहीं सकते, झूठ बोलना पड़ता है, जो भी सच्चाई है वो हम बोल नहीं सकते, हम बोलते हैं एकदम सच। जब भी चुनाव लड़ते हैं तो सामने वाला, मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण बता दूं कि मेरे आश्रम पर गांव से 28 आदमी काम करते थे। मैंने सरपंच का चुनाव लड़ा, मेरे वोट आए 12, जिनको 28 को मैं तनख्वाह देता हूं उन्होंने ने वोट नहीं दिए। मेरे घर में 7 आदमी हैं, मेरे वार्ड से मेरे 3 वोट आए। तो मेरे को राजनीति, वैसे राजनीतिज्ञ आदमी जितने भी हैं वो भगवान की, गुरु महाराज की कृपा रही है कि सब आशीर्वाद लेके जाते हैं। आज तक राणासर धाम पर जिसने भी नारियल लगाया है वो अभी तक चुनाव नहीं आ रहा। वहां राणासर धाम पर वही पहुंचता है जो चुनाव जीतता है। ये अभी तक हमारे अड़ोस पड़ोस में राणासर गांव के भी परंपरा रही है। तो राजनीति में झूठ हम बोल नहीं सकते, इसलिए राजनीति राजनीति करते हैं ऐसे, परंतु राजनीति में जीतने के लिए हम सफल नहीं है। जीत हमारे शायद नसीब में नहीं होगी तब है।
आज हमारे साथ थे शिव गौशाला राणासर झुंझुनू धाम के प्रमुख संरक्षक सुनील जी गुरुदेव व सुनीता जी, जिनसे हमने खुलकर चर्चा की। इन्होंने भी बहुत सारे विषयों पे खुलकर अपने विचार व्यक्त किए और ये वर्तमान समाज में मानव हित में, लोक हित में जन कल्याणकारी कार्य कर रहे हैं, बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं, गायों की सेवा कर रहे हैं और कोरोना काल में भी इन्होंने बेहतरीन कार्य किया। और सुनीता जी है वो एक उच्च शिक्षित महिला है और बहुत सारी डिग्रीधारी भी है और फिर ये संन्यास जीवन में आ गए और मानव सेवा के कार्य में लगे हुए हैं और निरंतर ये करते आ रहे हैं। और इन्होंने कहा कि हमारा पूरा जो जीवन का लक्ष्य है वो यही है कि समाज सेवा करते रहें और इन्होंने सभी से यही आह्वान किया है कि एक दूसरे से प्रेम से रहें, भाईचारे से रहें, धर्म के नाम पर उन्माद न करें, क्योंकि सभी हम मानव हैं, भाई भाई हैं। और हम लगातार ऐसे ही खूबसूरत मेहमानों से आपकी मुलाकात कराते रहेंगे। आप लोग लगातार हमारे चैनल से जुड़े रहें। धन्यवाद। जय हिंद।